नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए नजर डालते हैं आज की एक खास खबर पर। मीरा भायंदर vasaivirar आयुक्तालय अंतर्गत आज एक बार फिर बड़े अपराध की घटना सामने आई है। ये अपराध की घटना आई है मीरा रोड भाईंदर के नया नगर पुलिस स्टेशन की हद से, जहां एक पति ने दिन दहाड़े सरे राह अपनी पत्नी की गला रेत कर हत्या कर दी। यह घटना है नयानगर पुलिस स्टेशन की हद की आज सुबह की, और इस घटना में पत्नी की हत्या करने के बाद में पति ने खुद का आत्मसमर्पण करते हुए पुलिस के हवाले कर दिया। घटना की जानकारी मिलते ही नयानगर पुलिस स्टेशन के आला अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे और उन्होंने वहां आरोपी को अपने ताबे में लिया और आगे की जांच पुलिस कर रही है। इस पूरे मामले पर मीरा भायंदर vasaivirar आयुक्तालय के डीसीपी प्रकाश गायकवाड़ ने मीडिया को जानकारी देते हुए क्या कुछ कहा, सुनिए वीडियो में आगे। फिलहाल इस मामले की जांच शुरू है और इस मामले की पूरी जानकारी जब सामने आएगी तो हम आपको जरूर बताएंगे। आज के लिए अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
नयानगर पुलिस स्टेशन के एरिया में एक लेडी थी अमरीन नदीम खान, इनका और इनके हस्बैंड है नदीम अहमद खान, इनका मैरिटल डिस्प्यूट चल रहा था और जो उनका लड़का था 2 साल का, उसके कस्टडी के बारे में माननीय डिस्ट्रिक्ट जज थाने इन्होंने ऑर्डर दिया था कि इनकी कस्टडी जो है पुलिस प्रोटेक्शन में उनको दी जाए। तो कल वो पुलिस स्टेशन में आई थी, हमने पुलिस बंदोबस्त के साथ उनके आरोपी के घर पे, उनके पति के घर पे कस्टडी के लिए भेजा था, लेकिन <clears throat> उस समय आरोपी भी घर पे नहीं था और बच्चे भी घर पे नहीं थे। बाद में पता चला आरोपी से कि उनको शायद अजमेर भेज दिया गया है, तो कल कस्टडी उनको नहीं मिल पाई थी। और आज उनके भाई से पता चला कि वो उनके लड़की है एनएच स्कूल में, वो लड़की को मिलने जा रही थी, तभी वो दोनों का कुछ डिस्प्यूट हुआ, वहां पे झगड़ा हुआ और उसने चाकू से मारा। तो इसमें तुरंत वहां नमाज का पुलिस बंदोबस्त भी था और पब्लिक भी थी, और उसको तुरंत हिरासत में ले लिया गया, अरेस्ट कर लिया गया है।
सर, डॉक्टर येवले है, उसने बड़े गंभीर आरोप लगाए नयानगर पुलिस स्टेशन पे कि 4 दिन से पुलिस स्टेशन में चक्कर लगा रही थी, अगर उसे प्रोटेक्शन मिल जाता तो उसके आज हत्या नहीं होती।
अधूरी और बिना जानकारी के कुछ भी बोलना बहुत गलत बात है, चिल्लाने से कुछ नहीं होता। कल वो प्रोटेक्शन के लिए आई थी, उनको प्रोटेक्शन दिया गया था।
हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।